तो जो आज का हम करेंट का साइन्स टॉपिक लिए आए हैं वो है नुक्लियर रॉकेट फॉर्स स्पेस ट्रावल करने के लिए आईए जानते हैं तरिक्षियात्तरा के लिए तो यह क्यों हम पढ़ रहे हैं क्यों यह चर्चा में हैं वो हम पहले देख लेते हैं कि जो सेयत राज्ये ने अमेरिका रक्षा उन्नत अनुस अंधान परियोजना एजन्सी यानि के डारपा डारपा के एकॉर्डिंग एक एजन्सी है जिसकी फॉल फॉर्म है यूनाइटेज स्टेट्स डिफेंस एडवांस रिसर्च प्रोजेक्ट एजन्सी इस एजन्सी ने कॉलाबरेशन किया हुआ है किसके साथ नासा के साथ नासा के साथ कोलाबरेशन करके या इनका सहयोग प्राप्त करके इन्होंने एक प्रमानू प्रनोधन यानि की न्यूक्लियर प्रोपोल्शन सिस्टम बनाया है प्रमानू प्रनोधन प्रनाली की खोज कर रहे है किसकी खोज कर रहे है न्यूक्लियर propulsion system की ठीक है, भाई, क्या हम nuclear से भी एक rocket nuclear rocket भी भेज सकते हैं space पर travel करने के लिए, जिस से क्या होगा हमारा time, समय कम लगेगा, मतलब समय बचेगा ठीक है, किस को cut down करने के लिए, समय को समय को आधा करने के लिए संभाविक रूप से मंगल gravity यातरा के समय को आधा कर सकती है, अगर हम nuclear rocket को use करें, तो मार्स सक पहुशने का हमारा जो time है, जो अभी लगता है, उस से just half time, हमें आधा time लगेगा, मार्स पर पहुशने का, अगर हम use करते हैं, nuclear rocket, तो वहीं, डार पर NASA के साथ से योग करके, एक agency जो है, मिलके बना रही है nuclear rocket, इस महत्वकांशी पहल को demonstration rocket for agile cislunar operation के नाम से रखा गया, मतलब इसका क्या नाम रखा गया, demonstration rocket for agile cislunar operation, cislunar operation, मतलब BR ACO, ड्राकोज को रखा गया, इस operation का नाम, इस operation के तहत उन्होंने माना की, इसको वश्ट 2025 के अंत में, या तो end of 2025 या फिर 2026 के शुरुवाट तक, हम कोशिश करेंगे अपना ये शुरुवाट करने के, nuclear rocket space तक भेजने के, जिससे हमारा समय आदा हो जाए, मास तक पहुशने के लिए clear? अब ड्राको क्या operation है, उस ड्राको के बारे में हम जान लेते हैं, कि इस demonstration rocket, क्योंकि पहले तो ये क्यों ट्राइल लेंगे, demonstrate करेंगे, तभी हम आगे final step रखेंगे, ठीके, तो इन्होंने इसमें क्या रखा, इसकी launch date इन्होंने रखी है क्या? लेट 2025 ये 2026 के starting में, इन्हों ये मान के चल रहे हैं कि भी तब तक हम prepare कर लेंगे अपने आपको, क्यों इसके अंदर क्या है, ड्राको की क्या इसके अंदर उन्होंने नीती रखी है, कि कि किस principle पर ये work करेगा, कैसे ये कारे करेगा, तो ये energy derive करेगा, कहां से, जो fusion होता है ये uranium atoms का, तो uranium atoms के fission से ये energy derive करेगा, uranium atoms के fission से, ये क्या करेगा, energy derive करेगा, उर्जा प्राप्त कहां से करेगा, ये uranium atoms के fission से, तो वही है ड्राको पर योजनक होगा ले एक पिंडो के पीच, कम यात्रा, यानि कि समय को बचा रहे हैं, time को, समय और बहतर इंदन दक्ष्ण की संभावना परदान करती है, ड्रैको की दिश्टी का केंदर, एक प्रमानू रियक्टर है, मतलब एक nuclear reactor center है, ठीक है, जैसे आप ये देखेंगे, तो ये जो center है, इसका क्या है, ये nuclear reactor center है, ठीक है, जो uranium atoms के, विखंडन से प्राप्त उर्जा को उप्योग करेगा, मतलब य जो nuclear reactor है, जब uranium atoms fission करेंगे, उससे जो energy उत्पन होईगी, उसको ये utilize करेगा, किस के लिए अपनी उडान के लिए, ठीक है, और fast travel करेगा, राको कई तरिकों से अंतरिक श्यात्र में करांति लाने के शमता रखता है, कि भई, इससे बहुत सारे महत्व हैं, ये significance है, ये क्या से हमें क्या lab होने वाले है, क्या है, thwaran तथा गती, पहला क्या है, speed को लेके, ठीक है, acceleration को लेके, कि भई, जो हमारी गती है, वो तीज हो सकती है, mass तक पहुशने के लिए, जो हमें अभी time मानो, ज्यादा लग रहा है, वो हम आधा कर सकने है, सोचो किते कम समय में हम mass पहु and speed पे पहला lab हमें मिल रहा है इसका, अगर हम nuclear rocket को use करते हैं, space में travel करने के लिए, ठीक है, परंप्रिक rocket इंजिनों के विपरीद, जो रसाइनिक प्रतिक करिया, oxygen के साथ, hydrogen, atom, methane जैसे इंदन पर निर्बर होते हैं, nuclear पकरिया कहीं अधिक उर्जा उत्पन करती है, जिससे अ पूरी यात्रा में लगदार तेजी लाने में सक्षम होता है, मतलब ऐसा नहीं होता कि इसको कभी slow चलना पड़ेगा, फिल तेज, फिल slow, ये पूरी यात्रा में तेजी से अपनी complete कर सकता है, ये तुरन मंगल जैसे दूर के गंतव्यों तक यात्रा की समय को काफी कम कर सकत है, तो basically ये जो distance है, वो कम कर रहा है, कैसे अपनी speed बढ़ा के, ठीक है, अपना acceleration बढ़ा के, इसको ये नहीं है कि इस ताहिए पर इसको slow चलना है, ये तेज चलना है, ये अपनी speed को maintain कर सकता है, तेजी से ये जा सकता है, clear है, दूसरा किया है कि बड़ी हुई इंधन याने की fuel efficiency को ये enhance करता है, किसको fuel की जो efficiency है, उसको बढ़ाता है, परमाणू परणोधन परणाली अधिक इंधन दक्ष्टा उत्पन करती है, जिससे अत्याधिक परणोधक ले जाने के अवशक्ता कम हो साती है, मतलब जो हमें extra nuclear propulsion ले जाने पड़ते हैं, या फिर जो अभ लिए, तो engine की life बढ़ रही है, engine बहुत अच्छे से काम कर पा रहा है, क्योंकि उसकी fuel की efficiency बढ़ी हुई है, ठीक है, जिससे हमें जो extra propulsion हमें ले जाने पड़ते थे, वो नहीं ले जाने पड़ रहे हैं, क्योंकि ये energy कहां से ले रहे हैं, uranium atom से जो nuclear rocket में या फिर nuclear center में हो र सकता हैं, clear, तो distance को कैसे reduce कर रहे हैं, अपने speed को बढ़ा के, ठीक है, time को कैसे कम कर रहा है, speed को बढ़ा के, क्योंकि इसके अंदब power है, ये एक ही तेजी speed से जा सकता है, इसको ऐसा नहीं कि बीच में slow चलना है, ये फिर तेज, फिर slow फिर तेज, ऐसा नहीं है, कि भाई, अब क्या concern है nuclear को लेके, हमने देख लिए इसके फायदे, लाब तो हमने देख लिए, अब इससे related कुछ concerns तो हो गई, वो concerns क्या है, पहला concern है safety का, क्या है, safety का, कैसे, कि भाई, accidents भी तो हो सकते है, अगर अंतरिक्ष में कोई accident हो गया, जिससे क्या हुआ, radioactive materials, release हुए, किस में, space में, या फिर वो अर्थ पही वापस आ जाएंगे, क्या होगे, radioactive metals, accident होगे, अगर कहीं टकरा गया, या यह fail हो गया, ठीक है, कोई engine problem हो गई, accident तो कहीं भी हो सकते है, space में भी अगर किसी asteroid से टकरा गया, तो क्या होगे, radioactive materials जो होगे, वो release हो जाएंगे, किस में, या तो space में ही गूमते रहेंगे, या फिर वो पृत्वी पर वापस आ जाएंगे, तो एक वो बहुत बड़ा safety का concern अभी है, दूसरा क्या है, इसके launch के risk, इसके launch से related risk है, क्या risk है launch से related, कि भाई, launch failure भी दो सकता है, अगर यह सही से launch नहीं हुआ, तो जो हमने इतना पैसे लगाया है nuclear rocket में, वो सब waste हो जाएगा, तो वो failure ना होए, इसलिए इन्होंने अभी time लिया है, कि या तो 2025 के end तर, या 2026 के starting तंग, हम इसको क्या करेंगे, launch करेंगे, ठीक है, तो यह इसके कुछ concerns थे, पहला concern क्या रहा, safety को लेके, द कोई space में टकरा के वहाई accident हो जाए, तो क्या होगा, radioactive material release होंगे, वो radioactive material, जासे अलग क्या, वो या तो space में घूमती रहेंगे, और वो कितने हानी कारक होंगे, space में घूमती रहेंगे, या फिर वो प्रिथ्वी पर वापिस आ जाएंगे, अब पता नहीं वो प्रिथ्वी प रहा है कि nuclear rocket हम ला तो रही है, कि से हमें फायदा क्या हो रहा है, कि जो हमारा समय है, वो कट रहा है, जो मार्स तक जाने में, जो कि हमारा सन से चौथा प्लानेट है, मार्स कौन सा प्लानेट है हमारा, सन से फूर्थ प्लानेट है, सन से चौथा नंबर पे आता है मार्स का ठीक है जिसको रेड प्लैनेट भी कहा जाता है तो मैं अगर इसको बोलू कि मार्स जो है फोर्थ प्लैनेट है संसे ठीक है मतलब सूरत से चौथा प्लैनेट हमारा मार्स है जिसको क्या कहा जाता है मार्स के जो दूसरा नाम है वो क्या है रेड प्लैनेट इसको रेड प्लैन किया कारεια को लाल प्लेनेट बोलते हैं क्योंकि इसका जो appearance है वो reddish है। इसका appearance जो है, वो reddish है। इसलिए इसको इन्होंने провод prince के नाम से भी रखा, reddish appearance दिखने में लाल दिखता है, इसलिए इसकी जो मिट्टी है ये लोग लाल मिट्टी बोलते हैं इसको red planet बोलते हैं क्योंकि iron oxide का rust इसके surface पर होता है किसका rust होता है iron oxide का rust इसके surface में iron oxide का rust होता है इसलिए इसको red planet कहा जाता है तो mars जो हमारे sun से चौथे नंबर पर है planet उस तक पहुशने पर जो भी हमें time लग रहा है उसको कम करने के लिए आधा करने के लिए कम भी थोड़ा बहुत नहीं सीधा का सीधा आधा करने के लिए हम nuclear rocket यूज कर सकते हैं और हम जल्दी पहुश सकते हैं distance उतने ही distance को हम जल्द कर सकते हैं कैसे speed को बढ़ा के अपनी speed को गती को बढ़ा के क्योंकि वो तेजी से जा सकता है और nuclear rocket किस principle पर काम कर रहा है uranium atom के proportion से जो energy create हो रही है उसी energy को वो यूज कर रहा है तो जो भी हमें extra propellant carry करने के जरूरत थी वो जरूरत नहीं है ठीक है क्योंकि size भी छोटा हो ग पड़ा होएगा heavy होएगा इसलिए उसको starting में slow तेज ऐसे करना पड़ेगा तो इसमें तो extra part है ही नहीं इसलिए nuclear rocket तेजी से अपनी एक ही गती को maintain कर सकता है तो आज जो हमने पड़ा वो nuclear rocket की space में अगर ट्रावली करने के लिए समय कम हो जाए तो हमें कितना लाब रहेगा हम अपनी research अपनी studies और जल्दी carry कर पाएंगे हम क्योंकि अंतरिक्ष जल्दी पहुच पा रहे हैं तो अगली class में फिर हम कोई next topic current का लेकर आएंगे तब त